रोज़ रोज़ वही समोसा, कचौड़ी और ऑयली नाश्ता खा खा के आप बोर हो चुके हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और चटपटा नाश्ता जो कि आप सिर्फ एक चम्मच घी से बना के तैयार करेंगे। Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ सूजी से बनने वाला बहुत ही चटपटा नाश्ता शेयर करने जा रही हूँ। साथ ही एक स्पाइसी जो है चटनी हम बनाएंगे जिसे इस नाश्ते के साथ सर्व करेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पैन गरम होने के लिए रखा है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। पैन में मैंने ऐड किया है एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल गरम होने के बाद यहाँ पर मैंने एक कटोरी मूंगफली फ्राई होने के लिए ऐड किया है। तो मूंगफली की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। इस मूंगफली को हम दो तरह से इस्तेमाल करेंगे, तो मैंने ज़्यादा क्वांटिटी लिया है, आप चाहें तो थोड़ा कम कर सकते हैं। मूंगफली को हमें जो है तीन चार मिनट तक ऐसे ही अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेना है। जैसे ही आप देखें कि मूंगफली क्रैश हो गई है, कलर हल्का सा चेंज हो गया है, मतलब अच्छे से जो है फ्राई हो गई है, खुशबू आने लगी है, फिर हमें इसे ऑयल से बाहर निकाल लेना है। पैन में जो बचा हुआ ऑयल है इसमें हम जो है एक तड़का तैयार करेंगे। तो गैस का फ्लेम लो रखिएगा और इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा जैसे ही क्रैश हो जाता है, साथ में ऐड किया है मैंने यहाँ पर आधा चम्मच राई। अगर आप तड़के में राई का फ्लेवर पसंद नहीं करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच यहाँ पर मैंने मूंग की दाल इस्तेमाल किया है और इसी के साथ लिया है मैंने एक चम्मच चने की दाल। ये तो दाल जब आप तड़के में इस्तेमाल करते हैं तो नाश्ते में जो है बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। जैसे ही आप देखें कि दाल का कलर हल्का सा चेंज हो रहा है, दाल फ्राई हो गई है, फिर इसमें हम करी पत्ता ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे ही आप देखें कि करी पत्ता फ्राई हो गया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये तड़का तैयार हो चुका है। इस तड़के का इस्तेमाल हम दो तरीके से करेंगे। तो आइए आप लोगों को मैं पहला तरीका बता देती हूँ। जो हमने मूंगफली फ्राई करके लिया हुआ था उसे हमें ग्राइंड करके चटनी तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मूंगफली लगभग की फ्राई किया हुआ था, जिसमें से मैंने आधी कटोरी लिया हुआ है। तो आधी कटोरी मूंगफली को मैंने ग्राइंडिंग जार में ऐड किया है। तीन चार कली लहसुन ऐड करेंगे और यहाँ पर मैंने चार हरी मिर्ची लिया है। आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देते हैं आधी कटोरी दही। साथ में ऐड करेंगे आधी कटोरी पानी। तो यहाँ पर मैंने कटोरी छोटी लिया है। मूंगफली जब आप ग्राइंड करेंगे तो वो गाढ़ी होगी, इसलिए हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि मूंगफली अच्छे से ग्राइंड हो सके। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है हरी धनिया। कैप लगाएंगे और ग्राइंड कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया जो है चटनी तैयार हो जाती है मूंगफली की। उसके बाद चटनी को हमें तड़के में ऐड करना है। तो यहाँ पर जो मैंने तड़का तैयार किया था, आधा तड़का मैंने निकाल दिया और आधे तड़के में जो है हम चटनी ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे तो ये बहुत ही बढ़िया स्पाइसी और चटाकेदार चटनी बनकर तैयार हो जाती है। इसे हम साइड में रखेंगे। आइए अब हम नाश्ता बनाने के लिए तैयारी करते हैं। तो मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम एक कटोरी सूजी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर पतले दाने की सूजी लिया है, आप चाहें तो मोटे दाने की सूजी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है दही। तो मैंने यहाँ पर आधी कटोरी दही इस्तेमाल किया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर पानी इस्तेमाल किया है। तो मैंने एक कटोरी पानी लिया था जिसमें से मैंने आधी कटोरी पानी इस्तेमाल किया हुआ है। नाश्ते को बनाते समय जब हम दही का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही बढ़िया नाश्ते का टेस्ट आता है। तो मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, जो भी दही में लम्स था वो निकल गया है। अब यहाँ पर जो है सूजी, दही और पानी मिक्स होकर इस तरीके का बैटर तैयार हो चुका है। आप लोगों को मैं चम्मच उठा के दिखा रही हूँ, इतना जो है ये ठीक दिखाई दे रहा है। अब इसमें हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैंने ऐड कर दिया है मूंगफली। उसके बाद लिया है मैंने यहाँ पर बारीक चॉप की हुई गाजर। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे प्याज। साथ में लिया है मैंने यहाँ पर टमाटर बारीक चॉप किया हुआ। ये सारी चीज़ें जब आप इस्तेमाल करते हैं तो नाश्ते का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है और साथ ही काफ़ी हेल्दी हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है हरी मिर्ची। तो यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्ची और एक लाल मिर्ची बारीक चॉप करके इस्तेमाल किया है। अब हम सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। तो जैसे ही आप मिक्स कर देते हैं, आप देखेंगे कि आपको कुछ इस तरीके से नाश्ते का जो है बैटर दिखाई दे रहा है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है तड़का, जो तड़का हमने तैयार किया था, मैंने आधा तड़का निकाल लिया था, तो उसे हम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है दो तीन चम्मच तड़का इस्तेमाल किया हुआ है। इस तरीके से तड़का तैयार करके जब आप नाश्ते में इस्तेमाल करते हैं तो नाश्ते का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है। दाल का जो क्रंच है वो दांतों के नीचे आता है ना, बहुत ही बढ़िया लगता है। उसके बाद इसमें मैंने स्वादानुसार नमक ऐड किया है। इसी के साथ इसमें जो है बारीक चॉप की हुई है हरी धनिया ऐड करेंगे और साथ में ऐड किया है मैंने यहाँ पर आधा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से नाश्ता जो है काफ़ी फ्लफ़ी बनता है और हल्का सा फूलता है। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। नाश्ता बनाने के लिए बैटर तैयार हो चुका है। इसे हमें सेट होने के लिए नहीं रखना है क्योंकि भाई हमारे पास टाइम बहुत कम है, दस मिनट में हमें नाश्ता बना के तैयार करना है। तो बैटर तैयार हो चुका है। अब इस नाश्ते को जो है हम अप्पे के सांचे में बनाने वाले हैं। तो एक अप्पे का सांचा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है चम्मच में घी लिया है, थोड़ा थोड़ा सा घी हम अप्पे के सारे सांचे में जो है ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखिएगा। जैसे ही आप देखें कि घी पिघल गया है, अप्पे का जो सांचा है वो गर्म हो चुका है, फिर हम एक एक चम्मच यहाँ पर बैटर ऐड करेंगे। तो इस तरीके से बैटर को आप ऐड करिएगा और हल्का सा सेट कर दीजिएगा ताकि इधर उधर जो है सांचे में फैला हुआ ना रहे।
इस नाश्ते को सेकने में जो है आपको छः सात मिनट का टाइम लग जाएगा। लो फ्लेम पे आप इसे सेकेंगे तो नाश्ता अच्छे से सेक कर तैयार होता है। अगर आप फ्लेम मीडियम कर देते हो ना तो नाश्ता तो जल्दी से सेक जाता है, लेकिन अंदर तक अच्छे से सेकता नहीं है। उसके बाद जो है नाश्ते के ऊपर हल्का सा जीरे पाउडर का छिड़काव करेंगे। इस तरीके से जब आप जीरा पाउडर ऐड करते हो ऊपर से नाश्ते के तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और साथ ही मैंने यहाँ पर हल्का सा लाल मिर्ची पाउडर का छिड़काव किया हुआ है। इस नाश्ते को बनाते समय मैंने बहुत ज़्यादा मिर्ची या फिर लाल मिर्ची पाउडर इस्तेमाल नहीं किया था, सिर्फ हाँ हरी मिर्ची काट करके डाला हुआ था। तो ऊपर से आप छिड़काव करते हो तो बढ़िया टेस्ट आता है और नाश्ता काफ़ी स्पाइसी भी लगता है खाने में। तो इसे मैंने ढक करके छः सात मिनट के लिए छोड़ा हुआ है। जैसे ही आप देखें कि ऊपर से कलर चेंज हो गया है और नीचे से जो है काफ़ी कलर चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है, आप इस तरीके से नाश्ते को बाहर निकाल सकते हैं। तो मैं आप लोगों को पलट करके दिखा देती हूँ। इस तरीके से देखिए, कुछ इस तरीके से जो है डार्क ब्राउन सा कलर आ गया है और वो नीचे काफ़ी क्रिस्पी भी दिखाई दे रहा है, मतलब नाश्ता अच्छे से सेक कर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से जो बचा हुआ है उसे भी हमें सेकना है और फिर गर्मा गर्म नाश्ते को जो हमने स्पाइसी और चटाकेदार चटनी बनाया है इस चटनी के साथ सर्व करेंगे तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस तरीके से बिना तेल का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बना के आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। आप सभी लोगों को इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.